हेलो दोस्तों, मैं हूं सत्येंद्र और स्वागत है आपका scientech biology में। दोस्तों, अच्छी सेहत के लिए हमारा खान पान बेहद संतुलित होना चाहिए और इसके साथ ही जिन खाद्य पदार्थों का सेवन हम कर रहे हैं उनके फायदे और नुकसान के बारे में जानकारी भी होना जरूरी है। दोस्तों, आजकल ब्राउन राइस का सेवन ज्यादातर लोग कर रहे हैं। दोस्तों, ब्राउन राइस साबुत चावल होता है जिसे सामान्य सफेद चावल के मुकाबले कम प्रोसेस किया जाता है। आमतौर पर सफेद चावल को प्रोसेस कर उसका छिलका और बाहरी परत निकाल दिया जाता है और इसके बाद उसे पॉलिश भी किया जाता है, लेकिन ब्राउन राइस को पॉलिश नहीं किया जाता। सेहत के लिए ब्राउन राइस को बेहद फायदेमंद माना जाता है। Brown rice unsaturated fatty acids, protein, मिनरल्स, विटामिन्स और स्टार्च के गुणों से भरपूर होता है। इसका उपयोग बॉडीबिल्डिंग से लेकर डायबिटीज, प्री डायबिटीज और हार्ट से जुड़ी बीमारियों के बचाव के लिए भी लोग करते हैं। सेहत के लिए फायदेमंद माने जाने वाले ब्राउन राइस में अनेक न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। हालांकि यह चावल का एक सामान्य रूप ही है, लेकिन इसमें मौजूद पोषक तत्व शरीर के लिए बेहद फायदेमंद होते हैं। सफेद चावल की तुलना में ब्राउन राइस ज्यादा फायदेमंद और सुरक्षित माना जाता है। Brown rice folate, riboflavin, potassium और कैल्शियम का भी अच्छा सोर्स होता है। इन न्यूट्रिएंट्स के अलावा इनमें मैंगनीज की भी प्रचुर मात्रा पाई जाती है। ब्राउन राइस के सेवन से शरीर में हड्डियों के विकास, मांसपेशियों की मजबूती और ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में सहायता मिलती है। दोस्तों, ब्राउन राइस के सेवन के अनेकों स्वास्थ्य लाभ हैं, लेकिन इसके सेवन से होने वाले कुछ साइड इफेक्ट भी हैं जिसके बारे में ज्यादातर लोगों को पता नहीं होता। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको ब्राउन राइस से जुड़ी तमाम बातें बताएंगे। तो दोस्तों, आइए सबसे पहले ब्राउन राइस के सेवन से शरीर को होने वाले कुछ प्रमुख स्वास्थ्य लाभ को जान लेते हैं। दोस्तों, सफेद चावल में शुगर की मात्रा ज्यादा होती है और इसके कारण डायबिटीज के मरीज इसे खाने से कतराते हैं, लेकिन इसका बेहतरीन विकल्प ब्राउन राइस है। जी हाँ, ब्राउन राइस के सेवन से ब्लड में शुगर का लेवल नहीं बढ़ता। ब्राउन राइस का ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत ही कम होता है और यह धीरे-धीरे डाइजेस्ट होता है, जिससे ब्लड शुगर का लेवल कम रहने में मदद मिल सकती है। दोस्तों, जो लोग वजन कम करना चाहते हैं उनके लिए ब्राउन राइस एक शानदार विकल्प है। इसमें हाई अमाउंट में फाइबर होता है, जिससे पेट हमेशा भरा रहता है और बार-बार खाने से हम बच जाते हैं, जिससे वजन कम करने में मदद मिल सकती है। दोस्तों, ब्राउन राइस मेटाबॉलिक प्रोसेस को एक्साइटेड कर वजन घटाने में मदद करता है। दोस्तों, ब्राउन राइस का सेवन करने से कोलेस्ट्रॉल भी कम होता है। यह अनचाहे फैट को शरीर के आंतरिक हिस्सों में जमने से रोकता है। यह सॉल्युबल फाइबर का सोर्स है जो बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है और गुड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को भी बढ़ाता है। साथ ही यह हार्ट अटैक के चांसेस को भी कम करता है। दोस्तों, हड्डियों को मजबूत बनाने में ब्राउन राइस की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसमें हाई अमाउंट में मैग्नीशियम पाया जाता है। एक कप ब्राउन राइस में अप्रॉक्स 21% मैग्नीशियम होता है। मैग्नीशियम की कमी के कारण हड्डियों की डेंसिटी में कमी आ सकती है और ऑस्टियोपोरोसिस और आर्थराइटिस जैसे रोग हो सकते हैं। मैग्नीशियम के अलावा इसमें विटामिन डी और कैल्शियम भी होता है, जो हड्डियों के विकास के लिए आवश्यक है।
दोस्तों, चूंकि ब्राउन राइस न्यूट्रिएंट्स का घर है, यह बच्चों के लिए भी बहुत पौष्टिक आहार है। यह बच्चों में शीघ्र विकास को बढ़ावा देता है। इसमें प्रेजेंट फाइबर बच्चों में मल त्याग को नियमित करता है और कॉन्स्टिपेशन से भी छुटकारा दिलाता है। इसके अलावा यह खाने में सुरक्षित होता है और इससे एलर्जी होने की चांसेस भी नहीं होती। दोस्तों, नर्वस सिस्टम के हेल्थ के लिए फैटी एसिड और हार्मोन का प्रोडक्शन कंपलसरी है। ब्राउन राइस में हाई अमाउंट में मैंगनीज पाया जाता है, जो दोनों के ही प्रोडक्शन को बढ़ावा देता है और नर्वस सिस्टम को हेल्दी बनाए रखता है। साथ ही ब्राउन राइस में प्रेजेंट मैग्नीशियम, कैल्शियम और पोटेशियम साथ मिलकर मसल सेल्स को हेल्दी बनाए रखता है। दोस्तों, ब्राउन राइस के सेवन से leukaemia, breast cancer, colon cancer और अन्य प्रकार के कैंसर से शरीर की सुरक्षा होती है। इसमें हाई अमाउंट में मौजूद फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट लाभ पहुंचाते हैं। दोस्तों, स्टडी में पाया गया है कि ब्राउन राइस जैसे साबुत अनाज ब्रेस्ट कैंसर और अन्य हार्मोन संबंधित कैंसर के खिलाफ सुरक्षा करते हैं। दोस्तों, ज्यादातर हेल्थ एक्सपर्ट्स का यह मानना है कि ब्राउन राइस का सेवन स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद है, लेकिन ब्राउन राइस खाने का सबसे बड़ा साइड इफेक्ट यह है कि इसमें फाइटिक एसिड नाम का एंटी न्यूट्रिएंट्स बहुत ज्यादा होता है। एंटी न्यूट्रिएंट एक ऐसा कंपाउंड है जो कई अलग-अलग पौधे के प्रोडक्ट्स में पाया जाता है। यह हमारे शरीर के कुछ न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करने से भी रोक सकता है। दोस्तों, इसके साथ ही कुछ स्टडी में यह पाया गया है कि ब्राउन राइस में फाइबर की मात्रा अधिक होती है, जिसकी वजह से वीक डाइजेस्टिव सिस्टम वाले लोगों को नुकसान हो सकता है। हाई फाइबर की मात्रा वाले खाद्य पदार्थों का अधिक सेवन पाचन से जुड़े रोग जैसे कि डायरिया, कॉन्स्टिपेशन और इंडाइजेशन की समस्याएं पैदा कर सकता है। इसके अलावा ब्राउन राइस में आर्सेनिक भी अधिक मात्रा में होता है, जिसकी वजह से उल्टी, सिरदर्द जैसी समस्याएं हो सकती है। नियमित रूप से अगर आप अधिक मात्रा में ब्राउन राइस का सेवन करते हैं तो आपको ये प्रॉब्लम्स हो सकती है। दोस्तों, ब्राउन राइस को लेकर कुछ बातों का ध्यान रखना जरूरी है, जैसे कि लंबे समय के लिए पकाया हुआ ब्राउन राइस को ना रखें और इसे एक बार से ज़्यादा गर्म ना करें। इस बात का ध्यान रखें कि ब्राउन राइस की बाहरी फाइबर की परत के कारण इसे पकने में सफ़ेद चावल की तुलना में ज़्यादा समय और ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। इसे रूम टेम्परेचर पर छः महीने के लिए एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। दोस्तों, हमें उम्मीद है कि ब्राउन राइस के सेवन से होने वाले फायदे और नुकसान के बारे में बताया गया यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें और साथ ही ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें।